आज हम लोग ग्यारहवां पाठ एक व्याघ्रापथिककथा पढ़ने वाले हैं। ठीक, सब बच्चे फोकस कीजिएगा। अयम पाठ नारायण पंडित पंडित रचितस्य हितोपदेश नामकस्य नीति कथा ग्रंथस्य मित्र लाभ नामक खंडात। यह पाठ नारायण पंडित द्वारा रचित हितोपदेश नाम के नीति कथा ग्रंथ के मित्र लाभ नामक खंड से संकलित है। हितोपदेश हितोपदेश में बालकानाम बालकों के मनोरंजनाय मनोरंजन के लिए नीति शिक्षणाय और नीति शिक्षा के लिए नाना कथा अनेक कथाएँ पशु पक्षी पशु पक्षी संबंधा श्रावित पशु पक्षी से संबंधित सुनाई गई है। प्रस्तुत कथायाम प्रस्तुत कथा में लोभस्य लोभ का दुष्परिणाम दुष्परिणाम प्रकटित किया गया है। पशु पक्षी कथानाम पशु पक्षी की कथाएँ मूल्यानाम मूल्य मानवानाम शिक्षार्थ प्रभुतम भवति, मानवों की शिक्षा के लिए प्रभुत्व होता है। इति ऐसा एतादृशी भी यहाँ स्थित या ऐसा प्रतीत होता है कथा भी ज्ञाते, इस कथा से या इस जैसे कथा से ज्ञात होता है। कसिचत वृद्ध व्याघ्र स्नातः कुशहस्तः सरस्तीरे ब्रूतः, कोई व्याघ्र हाथ, कोई वृद्ध व्याघ्र स्नान करके कुश हस्त में लिए सरह तीरे, सरह तीरे मतलब नदी किनारे ब्रूते बोल रहा था, भौ भौ पंथा अरे अरे राही इदम स्वर्ण कंगनम गृह्यता, यह स्वर्ण कंगन ले लो। तभी लोभाकृष्टेन केंचित पांथेन आलोचितम, तभी लोभ से आकृष्ट किसी राही के द्वारा सोचा गया, भाग्येन एतत् संभवति, भाग्य से ही ऐसा संभव है। किंतु अस्मिन् आत्मसंदेहे प्रवृत्तिनः विधेया, परंतु इसमें आत्मसंदेह की प्रवृत्ति है। यतः कहा भी गया है अनिष्टादि अनिष्टादिष्ट लाभे अपि न गति जायते शुभा यत्रास्ते विष संगर अमृता तदपि मृत्यु। मतलब हुआ इसका कि अनिष्ट से इष्ट प्राप्ति होने पर, है ना, अनिष्टादिष्ट लाभे अपि, अनिष्ट से इष्ट प्राप्ति होने पर भी परिणाम अच्छा नहीं होते, यानी अच्छी गति नहीं होती है, शुभा अच्छी गति जायते, गति ना नहीं होती है। यत्रास्ते उसी प्रकार, उसी प्रकार विष के संसर्ग में या विष के संसर्ग वाला अमृत भी मृत्यु का कारण होता है। उसी प्रकार विष के संसर्ग वाला अमृत भी मृत्यु का कारण होता है। ठीक है, तो नेक्स्ट पैरा है हम लोगों का, किंतु सर्वर्थ किंतु सर्वार्थार्जने प्रवृत्ति संदेह एव, मतलब किंतु सभी जगह अर्थ अर्जन में प्रवृत्ति का संदेह संदेह की प्रवृत्ति तो होती ही है। तन्न रुपयामी तावत मतलब और दैट मीन्स इस बात को तब तक छोड़ो, तब तक थोड़ा सोच लो। तन रुपयामी तावत मतलब हो गया इस बात को तब तक थोड़ा सोच लो। प्रकाशम ब्रूते और प्रत्यक्ष रूप से बोला, कुत्र तव कंगनम, तुम्हारा कहाँ है तुम्हारा कंगन। व्याघ्रो हस्तम प्रसार्य दर्शति, व्याघ्र हाथ प्रसार कर दिखाता है। पांथो अवदत, पांथ के द्वारा बोला गया, राही के द्वारा बोला गया। कथम मारात्मक के तवै विश्वासम, तुम जैसे हिंसक जीव पर मैं कैसे विश्वास करूं। व्याघ्र उवाच, व्याघ्र ने बोला, शृणु रे पंथा, सुनो रे राही, प्रागेव यौवन दशायाम अति दुर्वितः आसम, प्रायः मैं पहले अपनी जवानी की अवस्था में अत्यंत दुराचारी था। अनेक गौ मनुष्याणाम वधवान में वधान में पुत्रामृताः दाराश्च, अनेक गायों और मनुष्यों को मारने से मेरा पुत्र और पत्नी मर गई। वंशहीनम च अहम, और मैं वंशहीन हो गया। तथा केंचित धार्मिको धार्मिकेन आमित धार्मिकेन दिष्टम, तब किसी धार्मिक धर्मात्मा ने मुझे आदेश दिया, दान धार्मिकदम चरितुम भवान, दान धार्मिक चरितुम भवान, तुम दान तथा धार्मिक कार्य करो। तद उपदेशम अदिनम स्नानशीलो दाता वृद्धो गलित गलित नखदंतो कथम न विश्वास भूमि। तब से तुम दान तथा धार्मिक कार्य किया करो। इसका मीनिंग हो गया दान धार्मिक कदम धर्म आदिकम चढ़तु भवान, ठीक है, तुम दान तथा धार्मिक कार्य करो। उसके उपदेश से मैं इस समय स्नान आदि कर दाता बन गया हूँ। वृद्ध हूँ, मेरा नख और दांत भी गल गए हैं, ठीक है। मया च धर्मशास्त्राणि अधिदानी, मेरे द्वारा धर्मशास्त्रों का अध्ययन भी किया गया है। सुनो सुनो, दरिद्रान भर कौन्तेय मा प्रेक्षस्वरे धनम व्याधिस्तस्य औषधम पंथ्य निरोजस्य किमौषधि। मतलब हे कौन्तेय, यहाँ हे कौन्तेय मतलब कुंती पुत्र को कहा गया है। हे कौन्तेय, दरिद्रों को धन दो, धनवानों को नहीं। हे कौन्तेय, दरिद्रों को धन दो, धनवानों को नहीं। रोगी के लिए ही दवा की आवश्यकता होती है। सेकंड लाइन का हिंदी है, रोगी के लिए ही दवा की आवश्यकता होती है, निरोगी के लिए दवा और पथ्य परहेज की जरूरत नहीं। निरोगी के लिए दवा और पथ्य परहेज की कोई जरूरत नहीं। अन्य भी सुनो, अन्य च, अन्य च मतलब और भी।
दातव्यमिति यद दानम दीयते नो अपकारिणे देशम देशे काले च पात्रे च तद दानम सात्विकम बिंदु। दान उसे कहते हैं जो बिना किसी प्रकार के उपकार दिया जाए। दान उसे कहते हैं जो किसी प्रकार का उपकार किए बिना दिया जाए। देश, काल और यत, यत्र का विचार कर दिया गया दान सात्विक होता है। यानी देश, काल और पात्र का विचार कर दिया गया दान सात्विक दान होता है। ठीक है? तो तदत्र षडशी स्नात्वा स्वर्ण कंगनम गिरा इसलिए यहाँ तालाब में स्नान कर सोने के कंगन को ले लो। ततो यादवशो द्वच प्रतितो लोभत्सर स्नातुं प्रविशति तब महाकंचे महापंकजे निमग्न पालयितुम अक्षम। इसके बाद जब वह उसके वचनों पर विश्वास कर लोभ से तालाब में स्नान करने के लिए प्रवेश करता है, तब वह गहरे पांक मतलब होता है क्या? मतलब गहरे पंकज में, यानी गहरे दलदल में फंस जाता है और फंस जाता है और निकलने में असमर्थ हो जाता है। पंकज पतितम दृष्टवा व्याघ्रो मतलब महापंकज मतलब हो गया कीचड़ में फंसे देखकर व्याघ्र ने बोला, अह महापंकजे पतितोषी। मतलब ओ विशाल पंकज में फंस गए या विशाल पांक में फंस गए या विशाल दलदल में फंस गए। अत अहम उत्थापयामि, अतः मैं तुम्हें उठाता हूँ या निकालता हूँ। इत्युक्त्वा शनै शनैरुपगम्य तेन व्याघ्रेण धृतः स पांथयो चिंतयत। इतना कहकर धीरे धीरे चलकर उस बाघ ने उसे पकड़ लिया और तभी मतलब पथिक के द्वारा सोचा गया। अश्वेन्द्रिया चितानाम हस्तिनाम क्रिया, हस्तिनामिव क्रिया दुर्भाग दुर्भाग भड़न प्रायो ज्ञानम भार क्रिया बिना। मतलब हो गया इसका हिंदी समझिएगा। जैसे हाथी का स्नान निरर्थक होता है है ना? जैसे हाथी का स्नान निरर्थक होता है, चूँकि उसे कोई स्नान क्रिया का बोध नहीं होता। उसी प्रकार अवश्य इंद्रियाँ का चित्त और दुर्भाग्य का अभारण ज्ञान के बिना बेकार होता है। मतलब क्रियावान का ही ज्ञान सार्थक है, अन्यथा क्रिया के बिना ज्ञान भार स्वरूप है। इति चिंतयोश्च व्याघ्रेण व्यापादित खादिष्यत। ऐसा सोचते हुए वह बाघ के द्वारा मार दिया गया और खा लिया गया। अतः उच्यते, अतः कहा भी गया है, कंगनस्य कंगनस्य तु लोभ, लोभेन मग्न पंके सदुतरे वृद्ध व्याघ्रेण संप्राप्तम पथिकः स मृतो यथा। मतलब इसका है कि कंगन के लोभ में राहगीर गंभीर पांक में फंसकर बूढ़े बाघ के द्वारा मृत्यु को प्राप्त हो।